Hello guys, welcome to my YouTube channel WOW VIDEOS। और दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूँ 29 अगस्त 2018 के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस जो आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में यूएनईपी के यूएनईपी के सहायक महासचिव और अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। आपके ऑप्शन है A Satya S Tripathi, B Maurice Strong, C Achim Steiner या फिर डी क्लाउस टॉफर। दोस्तों हाल ही में यूएन के सहायक सचिव और अध्यक्ष के रूप में सत्या एस त्रिपाठी को, ठीक है, सत्या एस त्रिपाठी को न्यूयॉर्क के कार्यालय का जो है इन्हें अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो आपका ऑप्शन जो ए है वो सही हो जाएगा, सत्या एस त्रिपाठी। ठीक है, अब जो आप फोटो देख पा रहे होंगे यही है सत्या एस त्रिपाठी। और ये जो है सहायक महासचिव और के साथ साथ जो है ये अध्यक्ष के पद पे भी नियुक्त हुए हैं। और इन्होंने 2017 से यूएनईपी के डेवलपमेंट के लिए 2030 एजेंडा, ठीक है, आपको एजेंडा का नाम याद रखना है, 2030 एजेंडा पर इन्होंने काफ़ी काम किया है, जिसके फलस्वरूप इन्हें जो है सहायक सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अब दोस्तों बात करते हैं यूएनईपी की, इसमें एक टर्म यूज हुई है यूएनईपी। अब यूएनईपी के बारे में कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम। ठीक है, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम ये है यूएनईपी का नाम। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है केन्या की राजधानी नैरोबी में। ठीक है, केन्या की राजधानी नैरोबी में यूएनईपी का हेडक्वार्टर है। और इसकी स्थापना हुई थी 1972, ठीक है, 1972 में यूएनईपी की स्थापना हुई थी। और इसका, इसके जो करंट में इसके हेड हैं उनका नाम है, मैं आपको बताता हूँ, उनका नाम है इरिक सोलहिम। ठीक है, इरिक सोलहिम यूएनईपी के करंट जो है हेड हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में भारत में राष्ट्रीय ड्रोन नीति को अंतिम रूप किसके द्वारा दिया गया है। आपके ऑप्शन है ए केंद्र सरकार, बी नीति आयोग, सी नागरिक उड्डयन मंत्रालय या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा भारत में राष्ट्रीय ड्रोन नीति को अंतिम रूप दिया गया है। तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, भारतीय उड्डयन मंत्रालय। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है भारतीय उड्डयन मंत्रालय की। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि भारत के करंट नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है, तो सुरेश प्रभु हैं भारत के करंट नागरिक उड्डयन मंत्री। साथ ही साथ जो है ये जो नीति लागू की जाएगी वो 1 दिसंबर 2018 से लागू की जाएगी, जिसमें दिन की उड़ान के दौरान 400 मीटर तक की ऊंचाई तक आप अपना ड्रोन उड़ा सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन में जो है, इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में भारत सरकार ने किस राज्य में लखवार बहुउद्देशीय परियोजना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आपके ऑप्शन है A Rajasthan, B Himachal Pradesh, C Uttar Pradesh या फिर डी उत्तराखंड। तो दोस्तों हाल ही में नितिन गडकरी ने जो है रा-, छह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ लखवार बहुउद्देशीय परियोजना के पर जो हस्ताक्षर किए हैं और ये जो परियोजना शुरू की जाएगी वो की जाएगी उत्तराखंड में। तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उत्तराखंड। ठीक है, अब इसमें क्या कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताता हूँ। तो यमुना बेसिन के, यमुना बेसिन के ऊपरी जो है छह सदस्यों को, छह राज्य हैं जो इसके, उनको शामिल किया गया है इसमें, जिसमें उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली शामिल है। ठीक है, अब इसमें जो है यमुना के उद्गम स्थल से, यमुना जहाँ से निकलती है वहाँ से लेके दिल्ली में ओखला बैराज तक इस प्रोजेक्ट पे काम किया जाएगा और इसमें हाइड्रो पावर प्लांट, सिंचाई उपयोग हेतु पर्याप्त पानी की सुविधा और ऐसी कई सारी सुविधाएं इसमें जो है दी जाएंगी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में अप्रैल जून तिमाही 2018-19 के बीच भारत में एफडीआई का जो है, भारत में एफडीआई का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा देश रहा है? आपके ऑप्शन है A Malaysia, B Singapore, C Japan या फिर डी फ्रांस। तो दोस्तों हाल ही में अप्रैल जून के बीच, अप्रैल जून तिमाही के बीच में दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह और उन्नीस के बीच भारत में एफडीआई का जो सबसे बड़ा स्रोत देश है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सिंगापुर। ठीक है, इसके दौरान भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश तेईस प्रतिशत बढ़, तेईस प्रतिशत बढ़कर बाईस दशमलव सात पाँच अरब डॉलर हो गया है, जिसमें व्यापार, दूरसंचार, कंप्यूटर एवं इलेक्ट्रॉनिक्स जो है फील्ड शामिल है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के लोगों का अलाव-, अनावरण किसके द्वारा किया गया है? आपके ऑप्शन है A Ramnath Kovind, B JP Nadda, C Rajnath Singh या फिर डी रने-, नरेंद्र मोदी। तो दोस्तों हाल ही में जो है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा द्वारा नई दिल्ली में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के लोगों का अनावरण किया गया, तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। साथ ही साथ केंद्र सरकार द्वारा चलाई जाने वाली आयुष्मान भारत स्कीम के अंतर्गत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना एक उसके अंतर्गत आने वाली एक स्कीम है। और बात कर लेते हैं आयुष्मान भारत की, तो आयुष्मान भारत के तहत 10 करोड़ से अधिक गरीब व कमजोर परिवारों को प्रतिवर्ष 5 लाख प्रति परिवार के हिसाब से लाभ मिलेगा और ये जो योजना है वो 25 सितंबर 2018 को पूरे देश में लागू की जाएगी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि हाल ही में पर्यटन मंत्रालय द्वारा किस राज्य में स्वदेश दर्शन परियोजना के तहत दो नई परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है? आपके ऑप्शन है A Punjab, B Tripura, C Assam या फिर डी ए एंड बी दोनों। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। पंजाब और त्रिपुरा दोनों राज्यों में पर्यटन मंत्रालय द्वारा स्वदेश दर्शन परियोजना के अंतर्गत दो नई स्कीमों को मंजूरी दी गई है। तो आपका ऑप्शन डी पंजाब और त्रिपुरा सही हो जाएगा। ठीक है, अब इससे पहले मैंने आपको जो है एक, एक कई इसके बारे में एक, एक और पॉइंट बताया था कि स्वदेश दर्शन परियोजना जो है वो पर्यटन मंत्रालय द्वारा चलाई जाने वाली परियोजना है, जिसमें पुरानी धरोहरों को व्यवस्थित करने का कार्य किया जा रहा है। और इस जो है परियोजना के अंतर्गत जो पहली नॉर्थ ईस्ट में स्कीम चलाई गई उसका नाम है नॉर्थ ईस्ट सर्किट इम्फाल और खोंगजोंग, जो मणिपुर में चलाई गई। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में उड़ीसा सरकार ने राज्य के युवाओं को युवाओं को उनकी पहचान देने के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है। आपके ऑप्शन है ए युवा प्रोत्साहन, बी उड़ीसा का गौरव, सी मुहीरो उड़ीसा या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हाल ही में उड़ीसा सरकार द्वारा मो हीरो मो उड़ीसा स्कीम चलाई गई है राज्य के युवाओं को उनकी पहचान देने के लिए। अब ये एक उड़िया शब्द है, मैं इसका आपको हिंदी में उच्चारण बता देता हूँ। तो इसका मतलब है मैं हीरो हूँ और मैं उड़ीसा हूँ। ठीक है, मो हीरो मो उड़ीसा का मतलब है मैं हीरो हूँ और मैं उड़ीसा हूँ। जैसा कि इसके स्टेटमेंट से साफ हो रहा है कि यहाँ के युवाओं को उनकी पहचान देने के लिए इस जो है कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी और इस कार्यक्रम को शुरू करने का जो श्रेय है वो बीजू युवा वाहिनी द्वारा आयोजित किया गया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना कि हाल ही में अपशिष्ट पदार्थों की समस्या से निपटने के लिए कहाँ पर टेस्ला द्वारा निर्मित ब्लैक होल, आपको नाम याद रखना है, ब्लैक होल पंप को चालू कर दिया गया है। तो आपके ऑप्शन है A Delhi, B Gurugram, C Ladakh या फिर डी चंडीगढ़। तो दोस्तों लद्दाख में ये टेस्ला द्वारा निर्मित ब्लैक होल पंप को चालू कर दिया गया, तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, लद्दाख। अब ये ब्लैक होल है क्या, तो मैं इसके बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूँ। ये बिना ईंधन व जो है बिना ईंधन व बिना गैस या फिर इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला एक संयंत्र है, जिसमें ग्लास से बनी चीज़ों के अतिरिक्त और सारे जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनको रिसाइकिल किया जाएगा। ठीक है, तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलिए देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज के जो नेक्स्ट है उसमें कई सारे मैंने पॉइंट्स एक साथ दे रखे हैं। इसमें 28 अगस्त 2018 को एशियन गेम्स जो आपको पता होंगे कि इंडोनेशिया के जकार्ता में चल रहे हैं, उसमें भारतीयों ने भारत के लिए कितने मेडल आए हैं उसको मैंने यहाँ पर सारा कंप्रोमाइज़ करके दे रखा है, तो आप देख लीजिए। पहला है लॉन्ग जंप महिलाओं में नीना वराकिल ने सिल्वर मेडल, तीस हज़ार मीटर स्टेप चेज महिलाओं में सुधा सिंह ने सिल्वर मेडल, 400 मीटर बाधा दौड़ पुरुषों में धारू नयामे अयामी को सिल्वर मेडल, कंपाउंड तीरंदाजी महिलाओं में भारत को सिल्वर मेडल, कंपाउंड तीरंदाजी पुरुषों में भारत को सिल्वर मेडल और बैडमिंटन सिंगल्स महिलाओं में पीवी सिंधु को सिल्वर मेडल मिला है और ये एशियन गेम्स में ये पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने फाइनल खेला है और फाइनल में इन्हें सिल्वर मेडल मिला है, ठीक है। तो इतने सारे जो है अवार्ड्स जो है 28 अगस्त 2018 को एशियन गेम्स में भारत को मिले हैं। मैंने एक जगह सारे दे रखे हैं, आप नोट करना चाहे तो नोट कर सकते हैं। बाकी ये जो सारे मैं आजकल आपको ये अवार्ड्स बता रहा हूँ ये आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको ध्यान रखिएगा और आप देख लीजिएगा। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आप दिए गए लिंक पे मुझे UNACADEMY पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक आपका बहुत बहुत शुक्रिया।